प्रेंट्स मैरे हुलकुमार स्वागत है आप सभी के हमारी यूट्टीब चैनल पर आज की इस वीडियो में मैं आपको सर्ट्स और इंडिसेस के कोश्चिन कराने वाला हूँ तो फ्रेंट्स हमारे सामने कोश्चिन है आईस कोश्चिन के साथ इस टॉपिक को सुरू करते हैं तो फ्रेंट्स अगर इस कोश्चिन को आप सॉल्फ करना चाहेंगे आप यहाँ देखिए कि रूट में जो नमबर दिया हुआ है वो कोई भी नमबर perfect square root नमबर नहीं है तो अगर आप directly अगर square root अगर निकालना चाहेंगे तो तीनों का क्या होगा square root जो निकलेगा वो decimal में आएगा और decimal में आने का मतलब क्या है कि problem हमारा और लेंदी हो जाएका time और ज़्यादा लगेगा तो ये काम हम नहीं करेंगे तो अब इसमें आपको क्या करना है कि 192 और 48 और 75 तीनों को तोड कर लिखेंगे जैसे मैं बता रहा हूँ यहाँ देखिए 192 है 192 है तो इसको क्या करेंगे 64, 64 into 3 में हम तोड के लिखेंगे ठीक है अब आपके दिमाग में एक बात आएगा एक बात यह आएगा कि 192 को 192 को हम 96 into 2 में भी तोड सकते थे लेकिन नहीं तोड़ेंगे हमको ऐसा तोड़ना है बात ध्यान से सुनिएगा ऐसा तोड़ना है कि जो नंबर हमें मिलेगा उसमें कम से कम एक नंबर जो है अगर perfect square root का नंबर अगर हमें मिल जाए तो problem जो है वो easy से solve हो जाएगा तो अब यहाँ देखिए यहाँ जो है 64 जो है क्या है perfect square root नंबर है और इसका square root क्या निकलेगा 8 निकलेगा लेकिन अगर 96 into 2 में अगर हम तोड के लिखेंगे तो यह भी perfect square root नंबर नहीं है यह भी perfect square root नंबर नहीं है तो इसको तोड के लिखेने का फिर कोई फायदा नहीं होगा क्योंकि दोनों decimal में आ जाएगा तो हम क्या करेंगे इसको तोड के लिखेंगे 64 into 3 में तो यहाँ देखे अब यहाँ क्या कर रहे है अब क्या करेंगे कि 192 को 192 को 64 into 3 में तोड के लिखेंगे फिर minus का sign देंगे यहाँ 1 by 2 1 by 2 और root 48 root 48 को तोड के लिखेंगे 16 into 3 में फिर minus का sign लिखेंगे और root में 75 है तो 75 को तोड के लिखेंगे 25 इंटू 3 में हम ऐसा इसलिए लिखें क्योंकि 64 इंटू 3 में तोड़ें क्योंकि 64 क्या perfect square root नमबर है और 64 का square root क्या निकलेगा 8 निकलेगा यहां भी देखे 16 का square root 4 निकल जाएगा 25 का square root 5 निकल जाएगा तो अब देखें next step में क्या लिखेंगे next step में क्या लिखेंगे, यहां 64 है, 64 का अगर square root निकालना चाहेंगे, तो क्या होगा, 8 हो जाएगा, तो 8 और यह root में क्या होगा, 3, minus, यहां 1 by, 1 by 2 है, square root क्या हो जाएगा, 4, तो multiply 4, और यहां क्या है, root 3, minus 25 का square root के तना निकलेगा, 5, और इसमें हो जाएगा, root 3, अब देख यहां गया, 8 root 3, 8 root 3, minus, यह हो गया, 2 root 3, 2 root 3, यहां गया, minus, फिर आगया, 5 root 3, अब देखें, यहां बे root 3 है, यहां बे root 3 है, यहां बे root 3 है, क्या करेंगे, तीनो root 3, तीनो में है, तो क्या करेंगे, बाहर कौन निकाल लेंगे, तो अब देखें, यहां गया, 8, यह minus, यहा और तीनों से क्या कि ये root 3 को बाहर हम निकाल लिए तो यहां लिखेंगे root 3 आप इसको solve करेंगे 8 8-2-5 क्या हो जाएगा 1 हो जाएगा 1 into root 3 तो यह हो गया root 3 और root 3 का value क्या होता है root 3 का value आपको याद कर लेना है बहुत से एक्जामिट directly question पूचा जाता है तो root 3 का value क्या हो जाता है 1.1.732 और यहीं इसका answer हो गया तो next question में आप यह देखें कि next question जो है यह decimal वाला sum में decimal लगा हुआ दसमलाव sum में है तो अब आपको क्या करना है कि decimal वाले question को solve करने के लिए square root निकालने के लिए आपको क्या करना है यह देखें कि यहां लिखा हुआ है 2916 तो अब क्या किजिए decimal को आप भूल जाएए यहां लिखे 2916 और अभी आप क्या किजिए कि decimal को भूल जाए है डेसिमल को आप भूल जाएए 2916 है अब इसका square root निकाली है square root क्या होगा यह देखें यहां unit digit 4 है मतलब यह तो उसके unit digit 4 आएगा यह 6 आएगा यह तो 4 आएगा यह 6 आएगा 29 है तो यहां हो जाएगा 5 यहां हो जाएगा 5 5 का square 25 अगला संक्या 6 6 आए 36 मतलब यह जो है इसके नस्दिक जा रहा है यानि इसका answer क्या हो गया 54 हो गया इसका answer 54 हो गया अब आप सोच रहे होंगी कि 2916 का square root 54 इतना जल्दी कैसे निकल गया अ आपको समझ में आ जाएगा अब देखिए यहां क्या करना यह तो पता चल गया कि 2916 का square root कितना निकल गया 54 निकल गया 2916 का square root 54 निकल गया तो यहां लिखेंगे 54 और decimal के लिए आपको क्या करना है decimal के लिए आप count किजिए कि right side से कि कितना अंग के बाद यहां decimal है तो देखि यहां दो अंके बाद decimal है, तो इसका square root में एक अंके बाद decimal बैठा देंगे, फिर यहां plus का sign देंगे, अब यहां देखिए 2916 है, decimal को भूल जाईए, 2916 का square root क्या हो जाएगा? 54 हो जाएगा, अब यहां देखिए, 1, 2, 3, 4, 4 अंके बाद decimal है, तो 4 का धा क्या होगा? 2, तो यह यहां बैठा देएंगे 2 अंग के बाद decimal, फिर यहां plus का sign है, फिर यहां देखिए 4 और 2 6, 6 अंग के बाद decimal है, और 2916 का square root क्या होगा 54, तो यहां लिखेंगे 54, अब क्या है यहां 6 अंग के बाद है, तो 6 का अधा क्या होगा 3, तो यहां 3 अंग के बाद decimal बैठाएंगे, तो यहां 8 अंक के बाद decimal है, तो 8 का अधा क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा, अब यहां 8 का अधा 4 हो जाएगा, तो यहां 4 अंक के बाद decimal बैठाएंगा, तो यहां 1, 2, इतने अंके बाद decimal है वो क्या होना चाहिए समसंख्या होना चाहिए ठीक है तो अब क्या करना है सब को एड कर देना है अगर decimal वाला एड आपको नहीं पता है तो ध्यान से देखें क्या करना है यहां 5.4 लिखा हुआ है तो यहां आप लिखे 5.4 अब यह decimal के नीचे ही decimal को लिखना है तो यहां लिखेंगे decimal और फिर 5,4 तो यहां लिखेंगे 5 फिर लिखेंगे 4 अब यह decimal को फिर इसका नीचे decimal के नीचे decimal ही देंगे 0,54 है तो यहां लिखेंगे 0,5,4 अब decimal के नीचे ही decimal लिखेंगे 0054 तो यहां कर रहा है यहाँ zero zero है कुछ नहीं है तो जीरो अब क्या कर रहा है आपको add कर देना अब देखिए क्या हो जाएगा फोर हो जाएगा पांच और चार क्या हो जाएगा यह देख姜 अब क्या करेंगे हैं campus 8 लिखा तो 8 को तोड़्य है यह दोड़्य total के लिखेंगे 8 को तोड़के लिखेंगे 4 into two में और 4 into two में इसलिए टोड़े क्यों कि 5 às 4 नोड़्य परफेट several numbered और इसका perfect square root निकल जायेगा तूअ अब क्या करेंगे farklı to work 32 को 16 into टू में तोड़ की लिकिएंगे माइनस थ्री इन टू और वन हंटेढ ट्विंत्र तोड़का लिकिएंगे 64 64 इंटफ you replicated को स्वीय क्या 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 करेंगे फोड़क। और इसको तोड़के लिकिये फ्टिव को 25 25 इन टुट आप नेक्स स्टेब में क्या किरेंगे देखिए फॉर है फॉर का सक्फ़ाइब रूट के इंता ही निकलेगा तो यहां लिखिए रूट टु फिर पिलस सिक्स्टीन का स्कवारूश वर बिकल जाएगा four ए यहां जाएगा रूट 2, minus 3 into, और 64 का square root निकल जाएगा 8, और यहाँ root 2 हो जाएगा, तो 8 root 2 plus 4 into और 25 का square root हो जाएगा 5, और यहाँ जाएगा root 2, अब क्या करेंगे, दोनों में root 2 है, तो 4 और 2 को add करेंगे तो 4 और 2 क्या हो जाएगा, 6 और यह हो जाएगा, root 2 root 2 हो गया, अब यहाँ गया minus multiply करेंगे, 8 into 3 क्या हो जाएगा 24, फिर हो जाएगा root 2, फिर plus का sign 5, 4 जा 20 और root 2, अब देखिए root 2 इसमें भी है, root 2 root 2 इसमें भी है, root 2 इसमें भी है, और यहाँ भी root 2, क्या करेंगे, root 2 को common निकाल लेंगे, तो यहाँ आजाएगा 6, minus 24 फिर यह plus है, 20 अब यहाँ क्या गया, root 2 को बाहर निकाल लिए, common कर लिए अब देखिए इसको क्या होगा 20 plus 6 क्या हो जाएगा, 26 और 26 में minus 24 आजाएगा, 2 तो यहाँ हो गया, 2 root 2 is equal to लिखेंगे, 2 into 2 और root 2 का भीलू कितना होगा 1.414 अब multiply करेंगे 248 हो गया, 212 248, decimal 222, तो यह हमारा final answer हो गया next question देखते हैं, और next question देखने में आपको तो बहुत hard लगेगा पर उतना hard यह question है नहीं इसके लिए मैं आपको एक trick बता रहा हूँ ध्यान दिजेगा क्या करना है आपको क्या करना है, कि यह जो denominator में denominator में जो नंबर दिया हुआ है इसका sign change करके numerator में उपर में लिख देना है कहने का मतलब क्या है, यह जो fraction दिया हुआ है उसको हम कैसे लिखेंगे यह fraction को हम लिखेंगे रूट 9, रूट 9 और पलस का लिखेंगे माइनस, अब लिखेंगे रूट 8 अब आप सोच रहेंगे कि डिरेक्ट आप sign change करके ऐसे कैसे लिख सकते है तो अब यहाँ देखेंगे, मैं आपको समझा रहा हूँ यह जो fraction दिया हुआ है यहाँ लिखा हुआ है रूट 9, रूट 9 पलस, रूट 8 अब आप क्या करेंगे जब इसका rationalization करेंगे तो rationalization क्या करेंगे पलस का sign change करके लिखेंगे तो यहाँ लिखेंगे, रूट 9 माइनस, रूट 8 divided by रूट 9 माइनस, रूट 8 अब क्या 1 सीए मल्टिपलाई हो जागा तो क्या हो जागा रूट 9 माइनस, रूट 8 divided by क्या होगा अब यहाँ देखे A plus B और A minus B A plus B, A minus B क्या होगा A square minus B square A square minus B square मतलब यह हो जागा 9 minus 9 minus 8 और 9 minus 8 क्या हो जागा तो यहाँ लिखेंगे root 9 minus root 8 और 9 8 minus क्या होगा तो 1 अब आप देखिए ये जो number मिल गया कि root 9 minus 8 यहां मैंने लिखा root 9 minus 8 तो ऐसा ही आपको क्या करना है कि सब को क्या करना sign change करके यहां लिख देना लेकिन आपको एक condition check करना है कि ये जो number denominator में दिया है उसका square का difference क्या होना चाहिए 1 होना चाहिए अब क्या करेंगे यहां sign change करके लिखेंगे तो आप यहां लिखेंगे plus अब sign change करके अगर numerator में लिखेंगे तो आएगा root 8 plus का हो जाएगा minus यहां लिखेंगे root 7 फिर यह plus का plus लिखेंगे और इसको साइन चेंज करके अगर उपर लिखेंगे तो रूट सेवन रूट सेवन पलस का हो जाएगा माइनस फिर रूट सीक्स फिर यह प्लस है अब इस दोनों का साइन चेंज करके लिखेंगे तो लिखेंगे तो लिखेंगे रूट सीक्स पलस का माइनस हो जाएगा 4 फिर पर है यहां तो लिखेंग परॉर 5 कि साइन चेंज हो जाएगा माइनेश गुम एसब क्यों कि आप सब में चेक करते सब का देख involved 1 काomon होगा इसलिए क्या कि यहां लिखेंगे और नेग्स्ट कोस्चन में क्या करना है क्या करेंगे पहले दोनों डेनिमिनेटर में जो है उसका लेंगे अब देखें नेक्स्ट स्टेब क्या होगा next step में लिखेंगे दोनों का LCM लेके लिखेंगे तो LCM में simple multiply करके ही लिख देंगे तो लिखेंगे root 7 minus root 5 और ये bracket में ये होगा root 7 plus root 5 अब इसको जब इसे अब इससे जब इसको divide करेंगे, divide करेंगे तो क्या आजाएगा आएगा root 7 plus root 5 और इससे numerator वाले को multiply करेंगे तो आजाएगा root 7 plus root 5 का whole square यहाँ हो जाएगा plus अब यहाँ क्या हो जाएगा root 7 minus root 5 का whole square अब देखें ये simple formula में आ जा रहा है क्या हो जाएगा a plus b का whole square plus a minus b का whole square ये जो direct formula में आ गया क्या formula में आएगा ये देखें यहाँ आ जाएगा a plus a plus b का whole square ये plus a minus b का whole square ये formula के form में आ गया और इस formula के परावर क्या होता है होता है 2 into a square plus b square तो यहाँ देखें a plus b का whole square a plus b का whole square plus a minus b का a minus b का whole square तो इस इकल टो में क्या हो जाएगा 2 into a square plus b square तो यहां लिखेंगे 2 into और a square तो a square के जगा में क्या होगा root 7 का square तो root 7 का square हो जाएगा 7 फिर plus है तो लिखेंगे plus और b का square तो b के जगा में क्या है root 5 और root 5 का square क्या हो जाएगा 5 divided by क्या हो गया यहां देखें यह भी formula में आ रहा है a minus b into a plus b यहां रहा a minus b into a plus b formula क्या होता है a square a square minus b square तो यहाँ a square तो a के जगरण क्या है root 7 आर root 7 का square क्या होजाएगा 7, फिर minus है और b के square तो b के जगर में हो root 5 और root 5 का square होजाएगा अब next step में क्या होगा next step में 2 है अब 7 फाइब एड करेंगे तो हो जाएगा 12 divided by minus करेंगे तो 2 और 2 से 2 cancel हो जाएगा यहां गया 12 और यही 12 हो गया answer अब नेक्स question देखते हैं और इस तरह के question मैं पहले भी बताया हूं क्या करना है क्या करना है यह देखे क्या करेंगे यह समें decimal दिया हुआ है तो decimal को आट भूल जाएए तो यहँगर decimal को यहां भूल जाएगे तो 409600 तो यहां लिखेंगे 4096 और क्या करना है यह number का square root निकाल लेना decimal को भूल जाएगे और square root निकाल लिए अब square root निकालने के लिए क creeping 6 है तो इसके unit पर square root के unit digit पर या तो 4 आगा या 6 आगा यहां 40 है तो यहां 6 हो जाएगा 6 का square 36 हो जाएगा अगला संक्या 7 और 7 का 49 तो इधार हो गया 9 इधार हो गया 4 मतलब इसका square root निकल गया 64 अब आप सोच रहे होंगे कि 4096 4096 का square root जो है 64 इतना जल्दी कैसे निकल गया अगर आपको नह निकालने का special video हमारे channel पर available है और उसका link मैंने i button पर दे दिया है आप जाका देख सकते हैं क्या करना है अब देखिए कि इसका square root जो है 4096 का square root 64 निकल गया आगे देखते हैं अब यहां लिखेंगे square root इसका 64 निकल गया तो यहां लिखेंगे 64 और जैसा कि इससे पहले वाले इससे इस तरह के question में पहले भी मैंने बताया था क्या करना है यहां count कीजे कितना अंग बाद decimal है तो फिर यहां लिखेंगे 4096 decimal बूल जाईए और decimal भूल जाने के क्या होगा 24 square root 64 64 और यहां 4 अंग के बाद decimal है तो 4 का अधा क्या होगा 2 तो यहां 2 अंग के बाद decimal बैठाएंगे फिर यहां plus लिखेंगे और यहां क्या 6 अंग बाद decimal है decimal भूल जाएए और square root निकाल लिए तो क्या होगा 64 और यहां क्या 6 और देसिमल को भूल बल्कषिक जीरो अब क्या करना वादो एड कि इसका पॉयड करता हैš नहीं को सिंपल है क्या करनेंगे यहां लिखेंगे 6.4 यहां लिखेंगे अब decimal के नीचे ही decimal लिखना है तो यहां decimal है यहां लिखेंगे decimal 64 फिर यहां लिखेंगे 64 अब यहां plus है फिर क्या है यहां decimal यहां लगाए decimal 064 यहां लिखेंगे 064 फिर यहां plus में क्या है यहां decimal तिहां decimal 0064 तिहां रखेंगे 0064 अब अब सिंपल सबको add कर दीजे अब क्या करना add कर देना है तो अब देखिए यहां गया 4 6410 का 0 एक आगे हांसिल यहां जाएगा 1 फिर यहां गया 1 6 और 7 तो यह हमारा यह decimal और यह हमारा finally answer आ गया देखते हैं और next question में भी आप देखिए यहां square root निकालना है अगर square root निकालना आपको नहीं आता है तो square root का special video हमारे channel पर available है और इसका link मैंने i button पर दे दिया है क्या होगा यहां देखिए 121 लिखा हुआ है और इसका square root जब निकालेंगे तो क्य हो जाएगा 11 हो जाएगा 11 divided by 11 है 11 हो गया फिर यहां पलस है अब क्या है 45 लिखेंगे 45 और 169 का square root निकालनाहे square root कितना हो जाएगा 169 का हो जाएगा 13 into यहां है 13 divided by 225 स्कार रूट निकलेंगा 15 अब क्या करेंगे यह थे थर्टिंस से थर्टिंसल हो गया और 15 वंचा 15 और 15 3 जा, 45 यह कट गया, अब यह 11 से 11 कट जाएगा, तो यहाँ गया 1, फिर यह प्लस, अब यहाँ गया 3, यहाँ गया 3, अब 3 प्लस 1 क्या हो जाएगा, 4, तो इसका answer हो गया, 4 next question देखते हैं, और इस तरह के question भी मैं पहले बता रखाऊं इसी वीडियो में, क्या करना है आपको यह देखे, कि denominator में चेक करना है, जो number दिया हुआ है, दोनों number का square का difference, square का difference अगर 1 है, तो क्या करना है, sign change करके, sign change करके numerator में लिख देना है, तो अब इसको क्या करेंगे, दे हो जाएगा, root 99, अब यहाँ भी देखे, दोनों का square का difference क्या है, 1 है, तो sign change करके, उपर लिखेंगे, तो यह minus हो गया, अब यह क्या हो जाएगा, sign change हो के उपर लिखेंगे, तो root 99, यह minus का हो जाएगा, plus root 98, फिर यह पलस, अब इसको भी sign change करके, उपर लिखेंगे, तो क्य हो जाएगा root 98 minus का plus root 97 अब यह आगे इसे ही चलते जाएगा तो आगे जब इसे चलते जाएगा लास्ट में है क्या आएगा इसका भी क्या करेंगा देखें दोनों का square का difference क्या आएगा वन आएगा तो sign change करके उपर लिखेंगे तो लिखेंगे root 2 और minus का लिखेंगे plus और लिखेंगे root 1 अब क्या होगा यह देखें अब यह हो जाएगा root 100 plus root 99 यह minus हो गया minus plus minus और लिखेंगे root 99 minus plus multiply होगे minus हो जाएगा और यहां के root 98 फिर यह है plus यहां के root 98 प्लस ये रूट 97 ऐसा ही चलते जाएगा अब यहां क्या आगए रूट 2 प्लस रूट 1 अब देखे क्या कैंसल हो रहा है ये प्लस रूट 99 माइनस रूट 99 दोनों कैंसल हो गया minus root 98 और plus root 98 cancel हो गया तो इसी तरह आगे cancel होते हैं चलते जाएगा और ये भी cancel हो जाएगा last में किवल ये बचेगा यहां गया root 100 यहां गया root 100 अब ये क्या है? plus ये आगया 1 100 का क्या होगा? square root कितना हो जाएगा? 10 अब plus 1 का क्या हो जाएगा? 1 दोनों को add कर देंगे क्या हो जाएगा? 11 और यही इसका answer हो गया तो आएए friends अब next question देखते हैं और इस तरह के question मैं इसी वीडियो में पहले भी बताया हूँ क्या करना है आपको? क्या करेंगे? दोनों का LCM लेंगे पहले denominator में तो आब यहां लिखे अब यहां LCM लेके लिखेंगे root 3 minus 1 into root 3 plus 1 अब क्या हो जाएगा? इससे जब divide करेंगे इसको तो यहां जाएगा root 3 plus 1 और root 3 plus 1 से जब multiply करेंगे तो यहां जाएगा root 3 plus 1 का whole square minus और इससे जब divide करेंगे इसको तो आगा root 3 minus 1 और root 3-1 को यहां multiply करेंगे तो आ जाएगा root 3-1 का whole square अब यह देखिए दोनों formula में आ गया कौन सा formula में आ जाएगा यह आप ध्यान देजेगा यहां आ गया क्या A plus B का whole square यहां minus फिर A minus B का whole square तो A plus B का whole square minus A minus B का whole square is equal to क्या हो जाएगा 4AB तो आप देखिए यह formula में आ गया और नीचे वाला formula में भी आ रहा है तो अब यहां क्या लिखेंगे 4 और A B और A और B के जगा में क्या है A के जगा में है root 3 तो यहां लिखेंगे root 3 और B के जगा में है 1 तो यहां क्या लिखेंगे 1 divided by यह भी formula में आ रहा है कौन सा formula में आ रहा है यह आ रहा है a minus b a minus b into a plus b is equal to क्या होता है is equal to होता है a square minus b square तो अब यहाँ formula apply किजिएगा यह formula तो यहाँ क्या हो जाएगा a square minus b square तो root 3 का square क्या हो जाएगा root 3 का square हो जाएगा 3 फिर माइनस और 1 का स्क्वार क्या हो जाएगा 1 तो अब यह क्या हो जाएगा अब यह हो जाएगा 3-1 हो जाएगा यहां लिखेंगे 4 यह रूट 3 हो जाएगा divided by 3 minus 1 हो गया 2 2 से जब कड़ेगा तो यहाँ 2 times में हो जाएगा तो यह हो गया 2 root 3 तो यहाँ लिखेंगे 2 root 3 और यही हो गया answer next question देखते हैं और next question में इस question में आपको थोड़ा सा time लग सकता है क्या करना पड़ेगा? क्या करना पड़ेगा? सबको अलग अलग जो है rationalization करेंगे और उसके बाद देखते हैं क्या होता है तो आईए solve करते हैं तो अब क्या करेंगे? यहाँ लिखेंगे 3 root 7 और क्या करेंगे? इसको sign change करके multiply करेंगे तो यहाँ अगर sign change करके multiply करेंगे तो लिखेंगे root 5 और plus का हो जाएगा minus root 2 divided by क्या हो जाएगा? root 5 plus root 2 और multiply में यह sign change करके नीचे भी लिखाएगा तो यहाँ लिखेंगे root 5 minus root 2 ऐसा लिखने से क्या होगा आप देखें? यह दोनों तो same term है अगर दोनों कट जाएगा, one आ जाएगा और one से multiply करने पर कोई भी फर्क नहीं होगा तब यहाँ भी क्या करेंगे? वही काम करेंगे यहाँ 5 root 5 और इसको sign change करके numerator और denominator दोनों में multiply करेंगे तो यहाँ लिखेंगे sign change करके root 7 फिर minus root 2 divided by क्या हो जाएगा? root 7 root 7 plus root 2 फिर लिखेंगे root 7 minus root 2 अब यह plus है तो यहाँ लिखेंगे plus, यहाँ है 2 root 2 तो लिखेंगे 2 root 2, sign change करके multiply करेंगे root 7 plus का minus हो जाएगा root 5 denominator में क्या हो जाएगा? यहाँ हो जाएगा root 7 फिर plus root 5 अब multiply में इसे को नीचे लिखेंगे root 7 minus root 5 अब क्या होगा? यह देखे, कौन सा फर्मूला अपलाई होगा? यह देखे यहाँ क्या होगा? a plus b, a plus b और a minus b तो यहाँ लिखेंगे 3 root 7 root 5 minus root 5 minus root 2 अब क्या होगा? divided by a plus b into a minus b तो यहाँ a plus b into a minus b क्या होगा? a square, a square minus b square तो a का square यह दिखेंगे root 5 का square तो root 5 का square क्या हो जाएगा? root 5 का square हो जाएगा? 5 फिर क्या हो लिखेंगे? minus और b के जगब में क्या है? root 2 तो root 2 का square क्या हो जाएगा? 2 फिर यहाँ minus है यहाँ minus लिखेंगे फिर लिखेंगे 5 root 5 यहाँ हो जाएगा root 7 minus root 2 divided by फिर formula अपलाई करेंगे a plus b और a minus b तो a square minus b square तो क्या हो जाएगा 7 minus 2 फिर यह plus है फिर यहाँ लिखेंगे 2 root 2 root 7 minus root 5 अब यहाँ फिर formula apply करेंगे a plus b a minus b यहाँ हो जाँगा a square minus b square तो a square मतब root 7 का square root 7 का square क्या हो जाएगा फिर minus यहाँ क्या हो जाएगा 5 तो next step में क्या लिखेंगे यहाँ हो जाएगा 3 root 7 root 5 minus root 2 और यह divide में क्या जाएगा 5 में 5 में जब 2 minus होगा तो आ जाएगा 3 और 3 से 3 क्या हो जाएगा चैंसल, फिर यहाँ लिखे रहे हैं, फिर यहाँ लिखेंगे 5 रूट 5 5 रूट 5 और रूट 2, रूट 7 माइनस रूट 2 डिभाइड़ बाई, माइनस करेंगे तो क्या जाएगा? 5 प्लस यहां जाएगा 2, root 2, root 7, minus root 5 और यहां जब minus करेंगे तो क्या जाएगा 2, यह 2 से 2 यह cancel हो जाएगा, यह 5 से 5 यह cancel हो जाएगा, अब क्या करना है यह देखें, next step में, अब यहां से लिख रहे हैं अब क्या हो ये देखें यहां बच्छ रूट्ष 20 ऐन्ट तो यहां लिखेंगे यहां लिखेंगे रूट-7 अब मल्टिiggling करेंगे है होड़ेंक प्लू समाहिक फिरिपलास माइनस माइनस से वन इन्टुड रहिरह यहां किया है माइनस है और रूट फाइब इंट हो रूट ब 조्रू Qurossफ्र παडलेंसरों उथैंड। रूट टू तो यहां लिखेंगे रूट फाइब इन्टू रूट टू अब यहां प्लस है तो लिखेंगे प्लस अगया रूट टू इन्टू रूट सेवन यहां हो जाएगा रूट टू इन्टू रूट सेवन पलस माइनस हो जाएगा माइनस यहां हो जाएगा रूट टू into क्या है root 5 अब देखी क्या cancel हो रहा है cancel हो रहा है इसको काटते चल जाएंगे अब देखे यहां क्या हो जाएगा root 7 into root 5 और root 7 into root 5 यह दोनों cancel हो गया root 7 into root 2 अब यहां गया root 7 into root 2 यह plus है यह minus दोनों cancel हो गया अब क्या होगा root 5 into root 2 रूट 5 इंटू रूट 2 यह माइनस ही यह प्लस दोनों कैंसल हो गया तो ओभारोल क्या बचा ओभारोल जीरो और यही एंसर हो गया तो फ्रेंट से हमारे लास्ट कोचन था और उमीद करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और वीडियो अच्छा लगा तो चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा लाइक सब्सक्राइब और सेर कीजिएगा थेंक्यू